नमस्कार की सद्फाइएर और मेरे पसपाल को स्वागत है हमारे चैनल बेखबर फर्ष से मैं हूँ आपको दोष्विकास दोस्तों आज मैं आपको एक ऐसी परिशानी के बारे मता रहा हूँ जो हमारे अक्सर घाय और भेंस में हो जाती है दोस्तों जब बच्चा देने वाले होता है पसु तो उस समय जो है बच्चा दानी बाहर निकलने लग जाता है और एक कारण दोस्तों जिसमें जो है उसकी उम्र जादा होना ये तीनों कारणों के कारण से दोस्तों पसु का जो बच्चा दानी है वो बार-बार बाहर निकलता है से आज पर गरम करना है और जब यह गरम हो जाए तो इसमें जो है हमें डालना है लगभग 60 ग्राम मसूर की डाल मसूर की डाल में दोस्तों सबसे ज़्यादा प्रोटीन होता है और इसमें जो है दोस्तों 100 ग्राम मसूर की डाल में लगभग 19 मिली ग्राम केल्सियम होता है इस जलने के लिए रख देना है आप देख सकते हैं यह जलना स्टार्ट हो चुका है और इसे जो है थोड़ा सा मिलाएंगे दोस्तों ताकि जो है सभी जो मसूर की डाले हैं अच्छी तरीके से जल जाएं अगर अच्छी आज पर है दोस्तों तो इसे जो है जलने में मात्र 10 तो चलिए अब हम इसे उतार लेते हैं और उतारने के बाद दोस्तों इसे जो है हमें ठंडा होने के लिए रख देना है अब देख सकते हैं दोस्तों इसमें जो हर दाने है लगभग सभी दाने जो है अच्छे तरीके से जल चुके हैं और उसके बाद दोस्तों यह जो मसू तरीके से चनी वगरत से चान लेना है ताकि इसका एक बारीक पाउडर हमें मिल सके और उसके बाद दोस्तों हमें लेना है लगबग एक लिटर के आसपास जो है हमें दही लेना है दोस्तों दही के लगबग 100 ग्राम में 83 मिलीग्राम जो है दोस्तों कैल्शियम होता है अच्छे तरीके से मतना है दोस्तों ताकि जो पाउडर है वो अच्छे तरीके से दही में मिल सके और उसके बाद दोस्तों इसमें जो है लगभग एक लिटर पानी हमें डाल देना है और उसे भी जो है थोड़ा अच्छे तरीके से मिला लेना है और उसके बाद दोस्तों जि ये थी जानकरी दोस्तों आज की वर्ड़ो में और ऐसी जानकरी और भी चाहते हैं आप तुमारे चैनल को जरू सब्सक्राइब कर लें साथ में नोटिफिकेशन बैल है उसको जरू दबह दोस्तों ताकि आने वाली जानकरी आपको मिल सके सबस्के पहले तो आज वोड़ों मुतने दोस्तों, थेंक यू